How to add and connect WordPress website in Google AdSense. तो गाइज अगर आप Google AdSense से अपनी वेबसाइट को Connect या अपनी वेबसाइट को ऐड करना चाहते हैं तो ये वीडियो गाइज आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे करके आपको अपने WordPress Website को Google AdSense से Connect करना है, जिससे कि गाइज हम Google AdSense को अपने वेबसाइट को वेरीफाई के लिए भेज सके। तो हमें क्या करना है गाइज, सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है कि गूगल में आना है एंड गाइज गूगल में आने के बाद गाइज आपको सर्च कर देना है Google AdSense. तो गाइस जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ Google AdSense, ठीक है। अब जैसे आप यहाँ पे Google AdSense सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद गाइज यहाँ पे पहला वाला लिंक आपको दिखा देता है Google AdSense का, आपको गाइज इस पे क्लिक कर देना है। एंड गाइज जैसे हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे Google AdSense की जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है वो गाइज यहाँ पर ओपन हो जाती है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, क्योंकि गाइज फर्स्ट टाइम हम अपनी वेबसाइट को Google AdSense से Connect कर रहे हैं, यानी कि अपनी वेबसाइट को गाइज हम ऐड कर रहे हैं Google AdSense में। तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे गाइज आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर जीमेल से साइन अप करना होगा। तो आपको क्या करना है, मुझे गाइज इस जीमेल से करना है, तो मुझे गाइज इस जीमेल पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। और गाइज आपको एक चीज का ध्यान देना है, Google AdSense का अकाउंट गाइज एक ही होना चाहिए, यानी कि एक जीमेल पे एक बंदे पे गाइज Google AdSense सिर्फ एक ही अकाउंट देता है। तो इसलिए गाइज आपको ध्यान देना है कि एक जीमेल पे आपको अलग अलग Google AdSense का अकाउंट क्रिएट नहीं करना है। तो यहाँ पर गाइज आपको दे देना है अपनी वेबसाइट का नाम एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे गाइज आपको कंट्री को सेलेक्ट कर देना है। तो गाइज हमारे कंट्री यहाँ पे इंडिया है, तो मैं गाइज यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट कर देता हूँ। एंड गाइज उसके बाद गाइज आपको नीचे स्क्रॉल करना है एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे टिक करना है और यहाँ पे आपको स्टार्ट यूजिंग AdSense पे गाइज क्लिक कर देना है। और गाइज जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड गाइज क्लिक करने के बाद गाइज अब हमारा यहाँ पे Google AdSense का अकाउंट ओपन हो जाएगा। एंड गाइज ओपन होने के बाद अब हमें यहाँ पे सेटअप करना होगा, क्योंकि गाइज तभी हमें एक यहाँ पे कोड मिलेगा और उस कोड को गाइज हमें अपने WordPress Website में ऐड करना होगा। तो आपको क्या करना गाइज, यहाँ पे हमने वेबसाइट को ऐड कर लिया है। उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे एड्स पे क्लिक करना है और एड्स पे क्लिक करने के बाद गाइज अब आपको यहाँ पे एक कोड मिल जाता है। तो यहाँ पे गाइज आपको गेट कोड पे क्लिक करना है और आपको गाइज ये वाला कोड यहाँ पे कॉपी कोड स्निपेट पे आपको क्लिक करना है। एंड गाइज क्लिक करने के बाद गाइज अब हमें आना है अपने WordPress Website में और यहाँ पे WordPress Website में आने के बाद गाइज आपको अपीयरेंस में जाना है और यहाँ पे थीम फाइल एडिटर पे क्लिक कर देना है, क्योंकि गाइज अब हम यहाँ पे वेबसाइट को Connect करेंगे Google AdSense से। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे हेडर डॉट पीएचपी पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। एंड गाइज क्लिक करने के बाद गाइज हमें जो हमारे यहाँ पे Google AdSense का कोड था वो गाइज आपको यहाँ पे हेड सेक्शन के बाद डाल देना है, यानी कि गाइज मैं यहाँ पे कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देता हूँ। एंड उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना होगा और नीचे स्क्रॉल करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे अपडेट फाइल पे क्लिक कर देना है। एंड गाइज अपडेट फाइल पे क्लिक करने के बाद हमारा AdSense का कोड गाइज यहाँ पे पेस्ट हो जाता है, हमारा वेबसाइट ऐड हो जाता है।
एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद गाइज हमें यहाँ पे 10 या 15 दिन वेट करना होता है और उसके बाद गाइज हमें यहाँ पे मेल आ जाएगा, यानी कि गाइज हमारी वेबसाइट पे ऐड आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको गाइज अगर अपनी वेबसाइट को Google AdSense से Connect करना है तो गाइज I hope कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि कैसे करके हमने Google AdSense से अपनी वेबसाइट को Connect करना है। और गाइज अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं एंड गाइज इंस्टाग्राम पे जाके भी आप मैसेज कर सकते हैं। तो गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।